रिपब्लिकन की राष्ट्रपति पद की तीसरी बहस में हेली रामास्वामी की लड़ाई और तीखी हुई। मियामी में बुधवार को दोनों के बीच टिकटॉक पर अमेरिकी नीति और क्या इसके चीनी स्वामित्व के कारण देश में इसे प्रतिबंधित किया जाना चाहिए विषय पर बहस हुई। अड़तीस वर्षीय उद्यमी ने हेली का जिक्र किया और कहा, पिछली बहस में उसने वास्तव में टिकटॉक में शामिल होने के लिए मेरा मजाक उड़ाया था, जबकि उसकी अपनी बेटी लंबे समय से ऐप का उपयोग कर रही थी, इसलिए आप शायद पहले अपने परिवार का ख्याल रखना चाहेंगी। इसके बाद हेली ने पलटवार करते हुए कहा, मेरी बेटी के बारे में बात मत करो, और जब रामास्वामी ने बोलना जारी रखा तो उन्होंने उनसे कहा, तुम तो बस गंदगी हो। दक्षिण कैरोलिना की पूर्व गवर्नर ने भी बायोटेक उद्यमी की आलोचना करने के लिए बुधवार को अपने एक्स हैंडल का सहारा लिया। उन्होंने लिखा, विवेक, मैं हील्स पहनती हूँ। वे फैशन स्टेटमेंट के लिए नहीं है, वे असलहा है। सीरिया में अमेरिकी बेस पर दो हमलों की इराकी शिया मिलिशिया ने ली जिम्मेदारी। खुद को इराक में इस्लामिक प्रतिरोध कहने वाले ईरान समर्थित इराकी मिलिशिया के लिए एक निकाय ने, ने दो अलग-अलग ऑनलाइन बयानों में दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने पूर्वोत्तर सीरिया में अल शादादी में अमेरिकी बेस की ओर खतरनाक ड्रोन और रॉकेट लॉन्च किए थे और रॉकेटों ने अपने लक्ष्य पर हमला किया था। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार इस बीच ब्रिटेन स्थित युद्ध निगरानीकर्ता Syrian Observatory for Human Rights ने बुधवार को पुष्टि की कि अल शादादी बेस पर दो बार हमला किया गया और अमेरिकी विमान भेदी हथियारों ने एक हमले में दो ड्रोन मार गिराए। हालांकि अभी तक हताहतों की संख्या की सूचना नहीं मिली है, लेकिन माना जाता है कि ये हमले गाजा में चल रहे संघर्ष के बीच अमेरिकी बलों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई का एक हिस्सा है। जॉर्डन के राजा संयुक्त राष्ट्र प्रमुख ने गाजा में युद्धविराम के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का आह्वान किया। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के साथ फोन पर बातचीत में जॉर्डन के राजा ने यह टिप्पणी की। उन्होंने घिरे इलाके में भोजन, दवा, पानी और ईंधन की निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित करते हुए गाजा में मानवीय संघर्ष विराम की दिशा में अंतर्राष्ट्रीय प्रयास तेज करने की आवश्यकता पर बल दिया।
समाचार एजेंसी शिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार जॉर्डन के राजा ने गाजा के लिए राहत सेवाएँ प्रदान करने में संयुक्त राष्ट्र और उसकी एजेंसियों की महत्वपूर्ण भूमिका का उल्लेख करते हुए युद्धग्रस्त इलाके में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के संचालन के लिए निरंतर समर्थन का आह्वान किया। उन्होंने दोहराया कि दो राष्ट्र समाधान पर आधारित राजनीतिक समाधान ही हमास इजरायल संघर्ष को समाप्त करने का एकमात्र तरीका है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने हिंदू समुदाय के सदस्यों के साथ दिवाली मनाई। सुनक के कार्यालय ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, आज रात प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने अंधकार पर प्रकाश की विजय के उत्सव दिवाली से पहले डाउनिंग स्ट्रीट में हिंदू समुदाय के मेहमानों का स्वागत किया। इस सप्ताह के अंत में पूरे ब्रिटेन और दुनिया भर में मना रहे सभी लोगों के लिए शुभ दिवाली। प्रधानमंत्री कार्यालय ने कार्यक्रम की तस्वीरें भी साझा की, जिसमें सुनक को अपनी पत्नी के साथ पारंपरिक दीपक जलाते और बाद में मेहमानों का स्वागत करते और शुभकामनाएँ देते दिखाया गया। पिछले साल सुनक भारतीय मूल और हिंदू समुदाय के ब्रिटेन के पहले प्रधानमंत्री बने थे। उन्होंने एक ऐसा ब्रिटेन बनाने, जहाँ हमारे बच्चे और हमारे पोते-पोतियाँ अपने दिए जला सकें, इस काम में मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ करने का संकल्प लिया। बीएनटी की खास पेशकश।